om namah shivaya, har har mahadev. भक्तों, वेद पुराणों में वर्णित है कि Shiv ही सत्य हैं, Shiv ही सुंदर हैं। भगवान Shiv का न कोई आदि है और न कोई अंत। आपने वेद पुराणों के माध्यम से भगवान Shiv की अनेकानेक गाथाएं सुनी होंगी भक्तों, परंतु आज मैं उन्हीं जटाधारी, गंगाधारी और औघड़नाथ Shiv Bhole की ऐसी कुछ गाथाएं आपको सुनाने जा रहा हूं, जिससे आप सबका यह विश्वास और भी दृढ़ हो जाएगा कि मात्र एक लोटा गंगा जल अर्पण करने से प्रसन्न हो जाने वाले सदाशिव जैसा दानवीर और कोई नहीं है। तो एक बार फिर मेरे साथ बोलिए, बोलिए शंकर भगवान की। आओ तुम्हें मैं कथा सुनाऊं, आओ तुम्हें मैं कथा सुनाऊं शिव शंकर भगवान की। असुरों को भी जो वर देते ऐसे दया निधान की, ऐसे दया निधान की।
आओ तुम्हें मैं कथा सुनाऊं शिव शंकर भगवान की। असुरों को भी जो वर देते ऐसे दया निधान की, ऐसे दया निधान की।
आओ तुम्हें मैं कथा सुनाऊं। भक्तजनों, पहली कथा दैत्यराज भस्मासुर की सुनाता हूं। भस्मासुर ने अपनी अनन्य भक्ति और हठयोग से Shiv Bholenath को प्रसन्न किया और वरदान में यह वर मांगा कि वो जिसके शीश पर हाथ धरे वो तत्काल भस्म हो जाए। जैसे ही Bholenath ने तथास्तु कहा, वो पापी वरदान की सत्यता जानने हेतु भगवान Shiv के सिर पर ही हाथ रखने को तत्पर होने लगा और उन्हें भस्म करने उनके पीछे पीछे भागा। तीनों लोकों के आराध्य भगवान Bholenath आज स्वयं अपने प्राणों की रक्षा हेतु आगे आगे भाग रहे हैं और पीछे पीछे दैत्य भाग रहा है। आगे क्या हुआ, आइए सुनते हैं।
पीछे पीछे भागा पापी, आगे shiv ji भाग रहे। सृष्टि के हरता देखो अब स्वयं मृत्यु से कांप रहे। भागते भागते विष्णु लोक में शिव शंकर देखो आए। हे विष्णु प्राणों को बचाओ, शिव शंकर ये बतलाए। कैसे विष्णु जी ने की थी, हाँ कैसे विष्णु जी ने की थी रक्षा Shiv के प्राण की। असुरों को भी जो वर देते ऐसे करुणा निधान की, ऐसे दया निधान की।
आओ तुम्हें मैं कथा सुनाऊं शिव शंकर भगवान की, असुरों को भी जो वर देते ऐसे दया निधान की, ऐसे दया निधान की।
आओ तुम्हें मैं कथा सुनाऊं। शिव शंकर के आवाहन पर श्री हरि ने योग निद्रा को त्यागा और तत्काल प्रभाव से मोहिनी का रूप धारण किया और असुर के सन्मुख पहुंच गए। काम आंध होकर ज्यों ही असुर मोहिनी की ओर लपका तो मोहिनी बने विष्णु जी ने कहा कि पहले तुम्हें मेरे साथ साथ नृत्य करना होगा। जैसे जैसे मैं नाचती जाऊं तुम भी वैसे वैसे मेरे साथ नाचते जाना। और मोहवश मोहिनी की ताल पर असुर ता ता थैया कर नाचने लगा। जैसे जैसे मोहिनी नाचती भस्मासुर अनुसरण करता जाता और जैसे ही मोहिनी ने नाचते नाचते अपने स्वयं के सिर पर हाथ धरा, राक्षस ने भी ऐसा ही कर दिया और भगवान Shiv के वरदान स्वरूप वो तत्काल भस्म हो गया। इस तरह मोहिनी रूप में श्री हरि विष्णु ने शिव शंकर के प्राणों की रक्षा करी। जैसे जैसे मोहिनी नाचे असुर भी नाचता जाता था। भस्मासुर तो मोहिनी की ताल से ताल मिलाता था। मोहिनी ने नाचते नाचते अपने सिर पर हाथ रखा। राक्षस ने भी मोहिनी का भक्तों फिर अनुसरण किया। भस्म हो गया राक्षस पल में, हाँ, भस्म हो गया राक्षस पल में, बलि चढ़ाई प्राण की। असुरों को भी जो वर देते, ऐसे दया निधान की, ऐसे दया निधान की।
आओ तुम्हें मैं कथा सुनाऊं शिव शंकर भगवान की, असुरों को भी जो वर देते ऐसे दया निधान की, ऐसे दया निधान की।
आओ तुम्हें मैं कथा सुनाऊं। दूसरी कथा का प्रसंग इस प्रकार से है भक्तों। एक बार मां पार्वती Bholenath से शिकायत करते हुए कहती हैं कि लक्ष्मी और ब्रह्माणी तो स्वर्ण के बने महलों में रहती हैं और मैं इस कैलाश पर्वत पर, मुझे भी एक अच्छा सा सोने का बना हुआ महल चाहिए। Bholenath ने बहुत समझाया, परंतु मां गौरा नहीं मानी भक्तों। गौरा की हठ के आगे विवश Bholenath ने विश्वकर्मा को आदेश दिया कि वो ऐसी एक स्वर्ण की नगरी बनाए जिसका तोड़ तीनों लोकों में ना हो। भगवान Shiv के आदेश की देरी थी कि विश्वकर्मा ने स्वर्ण की ऐसी ही नगरी निर्मित कर दी। मां पार्वती ने जब उस नगरी को देखा तो अति प्रसन्न हो गईं। तीन लोक में सबसे सुंदर ऐसी नगरी बनवाई। नगरी देखी गौरा ने तो मन ही मन वो हर्षाई। गृह प्रवेश की खातिर कोई पंडित Bhole बुलवाओ। यज्ञ हवन और पूजा अर्चन हे शिव शंकर करवाओ। सबने अनुशंसा की भक्तों, हाँ सबने अनुशंसा की भक्तों, फिर रावण के नाम की। असुरों को भी जो वर देते, ऐसे दया निधान की, ऐसे दया निधान की।
आओ तुम्हें मैं कथा सुनाऊं शिव शंकर भगवान की, असुरों को भी जो वर देते ऐसे दया निधान की, ऐसे दया निधान की।
हाँ, आओ तुम्हें मैं कथा सुनाऊं।
सभी ऋषि मुनियों और देवी देवताओं ने शिव शंकर को यही बताया कि भगवान, रावण जैसा प्रकांड पंडित तीनों लोकों में नहीं है, अतः उसी को गृह प्रवेश के पूजन पर आमंत्रित करना चाहिए। ऐसा ही हुआ भक्तों, रावण को पूजन हेतु बुलवाया गया और रावण ने भी पूरे विधि विधान से गृह प्रवेश का पूजन अर्चन संपन्न करवाया। परंतु इतनी सुंदर स्वर्ण से बनी नगरी को देखकर उसके हृदय में लालच आ गया और उसने Bholenath से यही स्वर्ण नगरी दक्षिणा स्वरूप मांग ली। दानियों के दानी देवाधिदेव Bholenath ने बिना सोचे विचारे उसे तथास्तु कहकर स्वर्ण से निर्मित नगरी उसके हाथों में सौंप दी। हाँ, वही स्वर्ण नगरी जो उन्होंने मां गौरा हेतु बनवाई थी। एक ही पल में रावण को दक्षिणा स्वरूप वो नगरी दान में दे दी। एक पल को ना देर लगाई, दान में लंका दे डाली। आप फकीरी हाल रहे और सबको देते खुशहाली। स्वर्ण की नगरी देखो रावण फिर अपने घर ले आया। पापी था पर शिव शंकर का भक्त परम वो कहलाया। वेद पुराण भी कहते गाथा, हाँ वेद पुराण भी कहते गाथा शिव शंकर के दान की। असुरों को भी जो वर देते ऐसे दया निधान की, ऐसे दया निधान की।
आओ तुम्हें मैं कथा सुनाऊं शिव शंकर भगवान की, असुरों को भी जो वर देते ऐसे दया निधान की, ऐसे दया निधान की।
आओ तुम्हें मैं कथा सुनाऊं। भक्तजनों, Bholenath की लीलाओं और कथाओं से तो वेद पुराण पटे पड़े हैं। जैसे सागर मंथन के समय विषपान करना हो और ब्रह्मा जी को वेदों का ज्ञान तथा विष्णु जी को महालक्ष्मी प्रदान करना हो, ताड़कासुर, जालंधर जैसे अनेकानेक असुरों ने Bholenath को प्रसन्न कर उनसे अभय वरदान प्राप्त किए हैं। तो फिर Bholenath जो असुरों को भी वर देते हैं, क्या आपकी भक्ति से प्रसन्न नहीं होंगे भक्तों? अवश्य होंगे। कैसे होंगे, आइए आपको बतलाता हूं। एक लोटा गंगा जल संग में दूध दही घी ले आना, चंदन तिलक लगा पिंडी पर बेल पत्र अर्पित करना। बस इतनी सी भक्ति पर Shiv Bhole खुश हैं हो जाते। भक्तों के भंडार वो Bhole अपनी कृपा से भर जाते। व्यर्थ जन्म न गवाओ भक्तों, हाँ व्यर्थ जन्म न गवाओ भक्तों, आई घड़ी गुणगान की। असुरों को भी जो वर देते ऐसे दया निधान की, ऐसे दया निधान की।
आओ तुम्हें मैं कथा सुनाऊं शिव शंकर भगवान की, असुरों को भी जो वर देते ऐसे दया निधान की, ऐसे दया निधान की।
हाँ आओ तुम्हें मैं कथा सुनाऊं।